ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel और aajkarashifal में फिर से। ये rashifal मैं chandrarashi से बताता हूं। Gochar में सभी ग्रह अपने अपने नियत समय पे राशियां बदलते हैं और उन सब में सबसे तेजी से राशि बदलते हैं चंद्रदेव, और उससे भी तेजी से चंद्रदेव अपना नक्षत्र बदलते हैं। तो रोज बदलते नक्षत्र और बदलती राशि का चंद्र द्वारा क्या प्रभाव आपके ऊपर पड़ता है, यही मूल निचोड़ है rashifal का। तो पंचांग की तरफ बढ़ते हैं हम। 28 मार्च 2022 चंद्रवार यानी सोमवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि शाम 16:15 तक, उसके बाद द्वादशी तिथि शुरू हो जाएगी। चंद्रदेव आज दिन की शुरुआत में श्रवण नक्षत्र में है, 12:24 तक श्रवण नक्षत्र में रहेंगे, उसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र में चले जाएंगे। श्रवण चंद्रदेव का और धनिष्ठा मंगलदेव का नक्षत्र होता है और चंद्रदेव रहेंगे आज makar rashi में रात 23:55 यानी रात 11:55 तक। शक संवत 1943, विक्रम संवत 2079 चल रहा है। अभिजीत मुहूर्त 11:15 से 12:04 तक। अमृत काल आधी रात के 1:29 से सुबह या आधी रात 3:01 तक, 29 मार्च पड़ जाएगी ये। सर्वार्थ सिद्धि योग सुबह 5:31 से 12:24 तक। गुलिक काल दोपहर 13:12 से 14:44 तक। राहु काल सुबह 7:03 से 8:36 तक। यमगंड काल दिन के 10:08 से दिन के 11:40 तक। धनिष्ठा नक्षत्र की शुरुआत के साथ ही पंचक शुरू हो जाएगा और पंचक जारी रहता है धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्वा भाद्रपद, उत्तरा भाद्रपद और रेवती नक्षत्र तक, यानी धनिष्ठा से रेवती तक पंचक नक्षत्र कहलाते हैं। इसमें कोई भी घटना घटती है तो वो उस घटना की वृद्धि होती है। बुरी घटना हो तो वो एक से ज्यादा बार होती है, 5 बार माना जाता है शास्त्र मत से, और अच्छी घटना भी होती है तो 1 से 5 बार होती है। तो इसमें कुछ विधि निषेध है, कुछ काम करने चाहिए, कुछ नहीं करने चाहिए। दिशाशूल पूर्व, राहु कालवास उत्तर पश्चिम की तरफ है। चौघड़िया देख लेते हैं आज का। तो अमृत चौघड़िया सुबह 5:31 से 7:03 तक, शुभ चौघड़िया सुबह 8:36 से दिन के 10:08 तक, लाभ चौघड़िया दोपहर 14:44 से शाम 16:16 तक, अमृत चौघड़िया शाम 16:16 से 17:49 तक संध्या के। सूर्यास्त के बाद लाभ चौघड़िया 22:12 से 23:39 तक।
शुभ चौघड़िया, लाभ चौघड़िया, अमृत चौघड़िया, अभिजीत मुहूर्त, अमृत काल, ये सभी शुभ समय कहलाते हैं। किसी भी प्रकार का शुभ काम आप इस वक्त पे कर सकते हैं। राहु काल और यमगंड काल दोनों शुभ काल नहीं कहलाते। किसी भी प्रकार का शुभ काम आपको इस वक्त पे नहीं करना चाहिए, जैसे कि दुकान का उद्घाटन करना, गृह प्रवेश करना, रुपए पैसे से संबंधी महत्वपूर्ण लेन देन करना, यहाँ तक कि टेलीफोन कॉल तक करने को मैं मना करता हूं। अपने दिल की बात कहना चाहते हैं तो भी राहु काल में ना करें। क्यों? क्योंकि राहु काल में शुरू किए हुए काम असंपूर्ण रह जाते हैं, बीच में छूट जाते हैं, बाधाग्रस्त हो जाते हैं, क्योंकि राहु काल को उपद्रव काल कहा जाता है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं मेष से लेकर मीन राशि तक के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हमेशा की तरह mesh rashi के जातकों के बारे में। तो mesh rashi के जातकों के लिए आज का दिन सम्मान वृद्धि, पद प्राप्ति, विशेष करके अगर आप सेना में हैं, पुलिस में हैं तो आपका प्रमोशन और पद प्राप्ति के योग आपको बन रहे हैं। परिवार में आनंद की स्थिति बनी रहेगी। इंडिविजुअल एफर्ट से आपको सफलता मिलेगी। आज पिता के साथ अच्छे संबंध बने रहेंगे और सरकारी कामों से आपको लाभ होगा। शेयर मार्केट की दृष्टि से आज का दिन बिल्कुल भी मुफीद नहीं है। बहुत आंशिक प्राप्ति के योग आपके लिए बन रहे हैं, काफी झंझट के बाद। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रौंग शह भमाय नमः 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 4। vrisha rashi के मित्रों के लिए आज का दिन पार्टनरशिप में तनाव, विवाहित जीवन में तनाव, खर्च की अधिकता, लेकिन विदेश व्यापार से सफलता, मगर गुप्त शत्रुओं से आपको थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है। नींद की कमी सता सकती है। विदेश यात्रा का योग भी आपका बना हुआ है। लंबी दूरी की यात्रा, धार्मिक क्रियाकलाप में वृद्धि, उच्च शिक्षा में सफलता के योग भी बन रहे हैं। शेयर मार्केट की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए आंशिक लाभकारी रहने वाला है। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रौंग शह भमाय नमः 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 7। mithun rashi के मित्रों के लिए आज का दिन स्वास्थ्य संबंधी समस्या, निश्चित प्राप्ति से वंचित होने का योग, रोग लंबा खींच सकता है, शत्रुओं से परेशानी झेलनी पड़ सकती है। दिन की शुरुआत में कुछ धन का लाभ के योग भी बनते हैं और अहेतुक खर्च के योग भी बन रहे हैं। शेयर मार्केट से आज आपको बिल्कुल दूर रहना है। प्रेम संबंधों में भी काफी सावधानी बरतने की जरूरत है आपको। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रौंग शय भमाय नमः 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 9। kark rashi के मित्रों के लिए आज का दिन व्यवसाय में अग्रगति, नए योगायोग, अविवाहित मित्रों का विवाह संबंध जुड़ने का योग, पद प्राप्ति, सरकारी कामों से लाभ, प्रेम संबंधों में सफलता, संतान संबंधी खुशखबरी। स्टूडेंट्स के लिए आज काफी अच्छा दिन है। स्पोर्ट्स पर्सन के लिए भी काफी लाभदायक दिन है। किसी भी प्रकार के खेल से आप जुड़े हुए हैं तो।
शेयर मार्केट की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए लाभकारी है, लेकिन मार्केट रिस्क को देखते हुए आपने निर्णय लेने हैं। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रौं क्षय भमाय नमः 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 8। singh rashi के मित्रों के लिए आज का दिन धन लाभ, लेकिन स्वास्थ्य संबंधी समस्या, प्रतियोगिता मूलक परीक्षाओं में सफलता, दाम्पत्य जीवन में सेपरेशन जैसी स्थिति, मामा मौसी के साथ शत्रुता हो सकती है आज। शेयर मार्केट की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए विशेष लाभकारी नहीं है। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रौं क्षय भमाय नमः 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 3। kanya rashi के मित्रों के लिए आज का दिन बाधा वाला दिन है। पुराना प्रेम संबंध आपके जीवन में दस्तक दे सकता है, जो कि आपके विवाहित जीवन में झंझावात खड़ा कर सकता है। संतान के साथ अच्छा संबंध बना रहेगा। स्वास्थ्य लाभ का योग आपको बना हुआ है। शेयर मार्केट की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए लाभकारी नहीं है। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रौं क्षय भमाय नमः 11 या 21 बार। मसूर की दाल का सेवन आज ना करें। आज का लकी नंबर है आपके लिए 4। tula rashi के मित्रों के लिए आज का दिन गलतफहमी की वजह से माता के साथ तनाव, दाम्पत्य जीवन में तनाव और रिश्ते नातेदारों के साथ मनमुटाव वाली स्थिति बन रही है, लेकिन धन लाभ के योग आपको बने हुए हैं। तर्क वितर्क से अगर अपने आप को दूर रखने में कामयाब रहेंगे तो व्यवसाय से आपको लाभ के योग बन रहे हैं। शेयर मार्केट की दृष्टि से आपका दिन आज आंशिक लाभकारी है। प्रेम संबंधों में भी सफलता के योग बन रहे हैं। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रौं क्षय बमाय नमः 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 2। vrishchik rashi के मित्रों के लिए आज का दिन सेल्स एंड मार्केटिंग के काम में लाभ, वासस्थान में परिवर्तन, छोटी यात्रा, छोटे भाइयों के साथ अच्छा संबंध, लेखन कार्य में सफलता। दिन की शुरुआत में लंबी दूरी की यात्रा के योग भी बन रहे हैं। उच्च शिक्षा में सफलता के योग बन रहे हैं। साहस की वृद्धि होगी, लेकिन दुस्साहस में तब्दील नहीं होना चाहिए। शेयर मार्केट की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए आंशिक लाभकारी है। जो भी लाभ होगा अंततोगत्वा वो नुकसान में बदल जाएगा। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रौं क्षय भमाय नमः 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 4। dhanu rashi के मित्रों के लिए आज का दिन धन के नुकसान का दिन है।
लेकिन शेयर मार्केट से लाभ की स्थितियां आपके लिए आज बन रही हैं। रुपए पैसे के व्यक्तिगत लेन देन में आपने सावधानी बरतनी है, लालच से थोड़ा बचना है आपने। दिन का प्रथमार्ध एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से रिलेटेड मामले में कुछ लाभ देकर जाएगा आपको। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रों शय भमाय नमः, 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 3-4। makar rashi के मित्रों के लिए आज का दिन सम्मान वृद्धि, धन प्राप्ति, प्रॉपर्टी डीलिंग के कामों से लाभ, माता के साथ अच्छा संबंध, दाम्पत्य सुख में वृद्धि, नए योगायोग, बड़े भाई की सहायता, मित्रों की सहायता भी आपको मिलेगी। शेयर मार्केट की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए काफी लाभकारी रहने वाला है, लेकिन मार्केट रिस्क को देखते हुए आगे बढ़ें। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रों शय भमाय नमः, 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 8। कुंभ राशि के मित्रों के लिए आज का दिन मानसिक तनाव, खर्च की अधिकता, वासस्थान में परिवर्तन, छोटी यात्रा, कर्म व्यस्तता, सरकारी कामों से नुकसान। किसी भी प्रकार के गवर्नमेंट ओरिएंटेड सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आज आपको लॉस के योग बन रहे हैं। दिन के प्रथमार्ध में स्वास्थ्य संबंधी समस्या सता सकती है, दाम्पत्य जीवन में तनाव भी झेलना पड़ सकता है। नींद की कमी से आज परेशान हो सकते हैं आप। शेयर मार्केट की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए लाभकारी नहीं है। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रों शय भमाय नमः, 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 4-7। मीन राशि के मित्रों के लिए आज का दिन इच्छा पूर्ति, अत्यधिक धन लाभ के योग आपको आज बने हुए हैं। धर्म, कर्म, पूजा पाठ, तंत्र मंत्र, ज्योतिष के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए लाभकारी दिन है। उच्च शिक्षा में सफलता और सम्मान प्राप्ति, स्वास्थ्य लाभ के योग भी बने हुए हैं। शेयर मार्केट की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए लाभकारी रहने वाला है, लेकिन आंशिक लाभकारी है। लॉन्ग इन्वेस्टमेंट करने वाले जो है वो आज लाभ का गुण लेकर जाएंगे अपने घर। मंगल का मंत्र जाप करें, ओम क्रांग क्रीं क्रों शय भमाय नमः, 11 या 21 बार। आज का लकी नंबर है आपके लिए 7-9। तो ये था aajkarashifal. बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का जुड़े रहने के लिए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।